अगर वार्ट के इंदर में कोई गैप या फिर गैप डाउन वगरा भी दिखने मिल सकता हैं दोनों केसे में देखें तो मार्केट ने कुछ अपसेट का मूमेंटम किया तो यहां पर जो सेल वगरा करके बैठे थे उनका तो मार्केट आइसल खा चुका है अब यहां पर जो वगरा करके बैठे इनको टार्गेट करने के लिए इनके सो गैप डाउन सेलिंग सैट के सैटप को अइदेटिफाय करने का हम प्लान रख सकते हैं गैप में भी कुछ ऐसा ही हम प्लान रखेंगे लेकिन अगर बायर का डिस्टेंस जादा हो जाए यानि कि अगर ओपन होते पोजिटिव मुमंटम आना शुरू हो जाए फिर हमें मार्केट को देखना पड़ेगा अदर्वाइस अगर जब तक रेजिस्टेंस वगर नीचे काम करते हैं वहां पें कुछ ऐसा ही प्लान रख सकते हैं शन्तालिस चासो चालिस के आसपास दो रेजिस्टेंस हैं बहुत बढ़ा गयाप डाउन तो अच्छा नहीं रहेगा क्योंकि जिसको हम टार्गेट करना साथे वह मार्केट अल्लीग खा जाएगा तो फिर आमें क्या मिलेगा तो बहुत बढ़ा गयाप डाउन ठीक नहीं है करने का हम प्लान रख सकते हैं, 2780, 2680 के आसपास दो रेजिस्टेंस अवलिबल है, 2530, 2440 के आसपास मार्केट ने दो सपोर्ट बना रहे हैं, फरदरा मुमेंटम वगरा को देखकर डिसिजन बनाते रहे हैं, मार्केट काफी ज़्यादा वोला टैलर, ट्रेड ध्यान से और सम ने अवाद, तरहे हैं, आसक दो सबस्दम आपकेट आसलाओ कि पाण आसले के वह भाद से वाद आप शनी वाद, भेग तेवाद आसले खाने ओदाने वाद, आसले